Stretcher, header, king closer, queen closer, bevelled closer, half bat. तो एक BRICK में ये होते क्या हैं? तो हेलो गाइस, मैं आशीष, स्वागत है आपका GARHWALI PANDA चैनल में। आज हम स्टार्ट करेंगे अपना नेक्स्ट चैप्टर जो है BRICK मेसनरी। इसमें हम जानेंगे कि BRICK की मेसनरी यानी ईंट चिनाई कितने तरीक़ों से होती है। बट ईंट चिनाई सीखने से पहले हम सीखेंगे कि ईंट में bevel closer, queen closer, half bat ये सब होते क्या हैं। तो आज के लेक्चर में हमारा मेन फोकस होगा header, stretcher, queen closer, king closer, half bat, bevelled bat, ऐसे ही ईंट के अलग अलग टाइप समझने का। तो स्टार्ट करते हैं गाइस हम BRICK से। तो इस तरीके से गाइस मैंने यहाँ पे फटाफट ड्रॉ किया है एक BRICK, जिसमें मैंने आपको बताया था कि size of brick without mortar होती है 190 मल्टीप्लाई बाय 90 मल्टीप्लाई बाय 90। इसमें जो लंबा फेस होता है उसको हम कहते हैं Stretcher, और जो शॉर्ट फेस होता है उसको हम कहते हैं Header. और मैंने आपको एक चीज़ और बताई थी कि साइज़ ऑफ BRICK जो होती है वो होती है 200 मल्टीप्लाई बाय 100 विद मोटार। अगर हम BRICK को मसाले के साथ यूज़ करते हैं तो उसका साइज़ में टेन टेन एम एम की हम बढ़ोतरी लेते हैं, जिस वजह से इसका साइज़ हो जाता है 200 M M multiply by hundred M M multiply by hundred M M. तो मैंने आपको बताया था कि साइज़ ऑफ जो BRICK होगा वो विदाउट मोटार इतना और विद मोटार इतनी होगी। इसमें Stretcher face और Header face ये होगा। अब हम चलते हैं सीधे BRICK की तरफ, जिसमें मैं आपको Stretcher और Header face समझाता हूँ। जैसे गाइस ये एक BRICK है, इसमें Stretcher face मैंने आपको पहले ही बताया था कि Stretcher face इसका ये होता है, ठीक है, और Header face होता है इसका ये वाला पोर्शन। मैंने आपको बताया था इसकी नाप जो होती है वो होती है टेन सेंटीमीटर लंबाई में और टेन सेंटीमीटर हाइट में, ठीक है गाइस। और ये वाला जो Stretcher face इसका ये होता है, इसकी लेंथ होती है आपकी twenty centimetre with mortar, without mortar ये आपका होता है नाइनटीन सेंटीमीटर, इसमें इसकी हाइट है। तो ये आपका Stretcher face है और ये आपका है Header face. और इसमें ये वाली जो चीज़ है आपकी ये होती है आपकी Frog. Frog इसलिए छोड़ा जाता है ताकि इसके ऊपर जब दूसरी ईंट आती है तो यहाँ पे जो मसाला होता है वो एक तरीके से लॉकिंग बना देता है इसके साथ और ऊपर वाली ईंट को अपने साथ जोड़ के रखता है। तो ये होता है इसका Frog वाला पोर्शन। Stretcher face और Header face समझने के बाद अब चलते हैं हम Half bat पे कि Half bat होता क्या है।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste Left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
इस तरीके से गाइस ये होता है हमारा Half Bat. Half bat की खासियत क्या होती है कि इसमें जो Stretcher वाला फेस होता है इसको हम बीचों बीच काटते हैं तो हमारे पास एक BRICK का साइज़ बचता है, जैसे मैंने आपको रेड कलर में दिखाया है। और ये और ये वॉयलेट कलर में जो है डॉटेड का सिंबल, इसको हम काट के अलग फेंक देते हैं। तो हमारे पास जो बचा वो ये हिस्सा बचा पीछे का। इसकी साइज़ होता है guys L by two, breadth होती है बी और हाइट होती है एच। तो जब हम BRICK को Stretcher वाले फेस से बीचों बीच काटते हैं तो जो हमें मिलता है उसको हम कहते हैं Half Bat. इसको मैं आपको बताता हूँ फील्ड में, तो हम चलते हैं फील्ड की तरफ। अब गाइस Half Bat क्या होता है इसको हम समझते हैं। जैसे पूरी की पूरी हमारी BRICK है, अगर मैं इसको आधा काट दूँ बीचों बीच से तो इतना पोर्शन जो बचेगा इसको कहते हैं हम Half Bat. Half bat में गाइस क्या होता है, हाइट हमारी पूरी होती है और हमारी ब्रेथ भी जो होती है वो पूरी होती है। बस जो हमारी BRICK है उसमें जो ये वाली लेंथ होती है वो कट के हो जाती है आधी, तो हमारे पास BRICK रह जाती है इतनी। तो इसमें इसकी हाइट पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इसकी ब्रेथ पे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बस जो ईंट हमारी जो होती है उसको हम बीचों बीच आधा काट देते हैं ऐसे, जिससे हमारी केवल इतना पोर्शन इसका रह जाता है। कुछ इस तरीके से गाइस जब मैं इसकी आधी लेंथ काट देता हूँ तो ये बस इतनी रह जाती है हाफ, तो इसको हम Half Bat कहते हैं। इसमें ब्रेथ पूरी रहती है, बस ये कट के आधी हो जाती है, जैसे आपको यहाँ पे दिख रही है कुछ इस तरीके से। तो इसको कहते हैं हम Half Bat. तो गाइस आपके समझ में आ गया होगा Half Bat क्या होता है। इस तरीके से गाइस हमने देखा कि Half Bat क्या होता है। अब हम देखते हैं कि queen closer क्या होता है।
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in
queen closer में होता यह है कि जो चौड़ाई होती है हमारी बी, वो हम कर देते हैं B by two, B by two. जो Stretcher face होता है वो पूरा का पूरा होता है और जो हाइट होती है वो पूरी होती है। बस इसमें जो होता है वो ब्रेथ को आधा कर दिया जाता है और जो आपको डॉटेड पोर्शन दिख रहा है इसको हम काट के फेंक देते हैं, तो हमारे पास बस इतनी सी BRICK रह जाती है, जिसको हम बोलते हैं queen closer.
अब गाइस फील्ड की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि queen closer दिखती कैसी है।
अब आता है गाइस।
Queen closer, queen closer में क्या होता है, जो आपके पास पूरी की पूरी ब्रेथ है इसको आप बी बाई टू में काट देंगे और बी बाई टू आपके पास बचेगा, यानी कुछ इस तरीके से जो आपके पास बचा हुआ आपको दिख रहा है ये आपका है King Closer. कुछ इस तरीके इस तरीके से गाइस आपका queen Closer होता है, जो आपका बस बी बाई टू पोर्शन आपका रह जाता है, लेंथ में पूरी रहता है बस। गाइस इसकी क्या होती है, जो ब्रेथ होती है वो बी बाई टू हो जाती है। जैसे मैं आपको यहाँ से दिखा सकता हूँ, ऐसे कट के आपके पास रह जाएगी BRICK बस। इस BRICK को आप बोलते हो queen Closer, जो साइड से ऐसी हो जिसकी बी बाई टू आपको दिख रही है, इतनी कट चुकी है, इतनी रह गई हो, और जो आपके पास प्लान में BRICK ऐसे दिख रही हो, ये आपके पास होती है queen Closer. इस तरीके से हमने queen Closer देखी। अब हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लोजर की तरफ जो कि है King Closer, और मैं आपको बताता भी हूँ कि इसको बनाते कैसे हैं। तो गाइस जितने मैंने King Closer बनाए, बेड बनाए, इनको बनाते हुए जो आपको ये नाप दिख रही है, ये मैंने ली फोर सेंटीमीटर, ये मैंने ली टू सेंटीमीटर और ये मैंने ली टू सेंटीमीटर। ये रफ हैंड है गाइस, बस हमें इसमें बताना ही है कि queen Closer ऐसे दिखता है और Half Bat ऐसे दिखती है। कभी भी आपके पास पेपर में आए कि King Closer queen Closer कैसे दिखते हैं तो आप उसको फ्री हैंड बना सकते हैं, इसको मेजरमेंट में बनाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। बस हमें बताना होता है कि queen Closer का पैटर्न इस तरीके से होता है, Half Bat का इस तरीके से होता है और Stretcher Header इस तरीके से दिखता है। फिर भी मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं इसको बनाता कैसे हूँ। तो गाइस अब हम बना रहे हैं King Closer. तो King Closer मैं आपको सिखाता हूँ कि मैं बनाता कैसे हूँ इन सबको। शुरू में मैंने लिया कि मुझे पता है कि मोटार के साथ हाइट जो होती है वो टेन सेंटीमीटर होती है, पर मैं डबल ले रहा हूँ। सबसे पहले मैं खींच लूँगा टू सेंटीमीटर। ये सारा का सारा फ्री हैंड बनता है गाइस, क्योंकि केवल हमें पैटर्न बताने होता है queen Closer, King Closer वगैरह का। सबसे पहले मैंने टू सेंटीमीटर खींचा। फिर हमें पता है कि ब्रेथ भी इसकी बराबर ही होती है हाइट के बराबर, वन सेंटीमीटर खींच लूँगा इस तरफ और वन सेंटीमीटर को दिखा दूँगा डॉटेड, क्योंकि इतना हिस्सा इसमें कटा हुआ होता है। फिर मैं इसमें वन सेंटीमीटर आगे बढ़ाऊँगा और इसका दिखा दूँगा वन सेंटीमीटर, ये कटिंग में जाता है। फिर ये भी डॉटेड में आ जाएगा। फिर आप अंदाजे से इसको एंगल देंगे लगभग 45 डिग्री का, और यहाँ से टू सेंटीमीटर की लाइन खींचेंगे और ये जाएगा डॉटेड में टू सेंटीमीटर की तरफ। ऐसे ही ये भी टू सेंटीमीटर डॉटेड में जाएगा और टू सेंटीमीटर जाएगा डार्क। फिर ये हमारा होगा फोर सेंटीमीटर, फिर इसको हम ले लेंगे डार्क, इसको हम ले लेंगे डार्क। तो गाइस इसमें पोर्शन कटता कैसा है King Closer में, ये बहुत बार पूछे जाते हैं king closer queen closer. Guys इसमें होता क्या है कि हमें बी बाई टू और एल बाई टू का हाफ कट काटनी होती है BRICK, ऐसे।
और ऐसे गाइस ये ऐसे लगा देंगे। तो इतना पोर्शन गाइस हम इसमें काट देते हैं, यानी इसका कोना कट कर देते हैं, तब हमारी आती है हमारे पास King Closer. यहाँ पे मार्किंग कर देंगे। इस तरीके से हमारा King Closer कंप्लीट हुआ। King Closer में हाइट पूरी रहती है, जो इसकी ब्रेथ होती है वो B by two, B by two हमें करनी पड़ती है, और एल बाई टू इसकी लेंथ एल बाई टू और एल बाई टू हमें काटनी होती है। यानी अगर ये पूरा टू हंड्रेड है तो हंड्रेड हमारे पास बचेगा, बाकी हंड्रेड वाला कोना हम काटेंगे। ये टोटल हंड्रेड होता है, इसमें फिफ्टी वाला कोना काटेंगे हम, फिफ्टी हमारे पास बचेगा और हाइट हमारी पूरी की पूरी होगी। तो गाइस पेपर में बहुत बार आता है कि queen Closer और King Closer हमें बनाने होते हैं, इसको हम फ्री हैंड बना सकते हैं। अब मैं आपको साइड पे दिखाता हूँ कि King Closer हमें दिखता कैसे है। जैसे गाइस हमारी ये King Closer दिखती है। King Closer में क्या होता है कि आपका एल बाई टू पोर्शन यहाँ से कटता है, जो बी बाई टू तक कटिंग होते हुए ऐसा जाता है, यानी जो आपको BRICK रिमेनिंग दिख रही है ऐसी आपको BRICK दिखती है, और जहाँ ये वाइट कलर आपको दिख रहा है ये हिस्सा आपका कटा हुआ होगा। अगर हम इसका साइड से देखें तो साइड से जो आपके पास लेंथ होती है वो एल बाई टू आपको कटी हुई मिलेगी और एल बाई टू ही आपके पास बचेगा। ऐसे ही अगर आप साइड से देखोगे तो यहाँ पे आपके पास जो पूरा बी है, बी में आपको बी बाई टू ही रिमेन मिलेगा, यानी बचा हुआ मिलेगा, बाकी बी बाई टू आपका कट जाएगा। तो इस तरीके से गाइस ये BRICK दिखती है, बी बाई टू इसका कटा हुआ, एल बाई टू इसका कटा हुआ, और टॉप से कुछ इस तरीके से आपको ये दिखेगी। अब गाइस हमने King Closer बना दिया है। अब हम बढ़ेंगे Bevelled bat की तरफ। बट Bevelled bat बनाने से पहले आपको कन्फ्यूज़न ना हो कि हम half bat, king closer, queen closer कैसे बना रहे हैं, तो मैं आपको एक बार बता देता हूँ। मैंने आपको बताया था विथ मोटार जो BRICK का साइज़ होता है, विथ मोटार जो BRICK का साइज़ होता है वो होता है आपका 200 मल्टीप्लाई बाई 100 एम एम मल्टीप्लाई बाई 100 एम एम। ठीक है गाइस, बनाते हुए मैं कर क्या रहा हूँ, मैं 200 को डबल ले ले रहा हूँ, 400, 200 का ले रहा हूँ डबल 200 और 100 का ले रहा हूँ डबल 200, और 400 को बना रहा हूँ 4 सेंटीमीटर, 200 को बना रहा हूँ 2 सेंटीमीटर और टू, 200 को बना रहा हूँ 2 सेंटीमीटर। ठीक है गाइस, इसमें मैंने कोई स्केल यूज़ नहीं की है, बस ये थंब रूल ले रहा हूँ मैं। ऐसे आप बना सकते हैं, क्योंकि half bat, king closer, queen closer, इनको बनाने के लिए आपको इनकी ज़रूरत नहीं है स्केल लेने की, आप डायरेक्ट ऐसे बना सकते हैं। मैं आपको BRICK बना के दिखाता हूँ इससे कि अगर आपको इससे BRICK बनानी हो तो आप BRICK कैसे बनाएंगे। सबसे पहले आप एक सीधी लाइन लेंगे 2 सेंटीमीटर की, जो आपकी हाइट शो करेगा BRICK की। फिर आप लेंगे यहाँ पे 2 सेंटीमीटर का ब्रेथ इसकी, फिर यहाँ पे भी लेंगे आप 2 सेंटीमीटर की इसकी ब्रेथ, फिर इसकी हाइट भी आप लेंगे यहाँ पे 2 सेंटीमीटर। फिर गाइज आपको पता है Stretcher 4 सेंटीमीटर है, 1 2 3 4, फिर यहाँ से भी 1 2 3 4, फिर यहाँ से भी 1 2 3 4।
फिर जो आपकी हाइट है उसके सीध में आप यहाँ पे लेंगे लाइन, फिर ये वाली जो है इसके पैरेलली ये और इसके पैरेलली यानी समांतर ये वाली लाइन। तो इस तरीके से आपकी BRICK बन गई। यहाँ पे आप लिखेंगे Stretcher और ये आपका Header. ये आपकी जो लेंथ है इसको आप केवल एल से शो करोगे। ये वाली जो आपकी ब्रेथ है इसको आप बी से शो करोगे और ये जो आपकी हाइट है इसको आप एच से शो करोगे। यहाँ पे एस जो बता रहा है वो Stretcher को बता रहा है, टी जो बता रहा है, सॉरी ये होगा एच, एच जो आपको बता रहा है वो बता रहा है Header को। तो इस तरीके से आप BRICK बना सकते हैं और आपको अंदाज़ा आ गया होगा अब तक कि मैंने ड्राइंग कैसे बनाई। अब हम बनाएंगे bevelled bat. बनाएंगे bevelled bat. Bevelled bat कैसे बनेगा, जैसे मैंने आपको बताया है कि जो मैं हाइट है वो टू सेंटीमीटर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं इसको ले रहा हूँ अभी डॉटेड, क्योंकि हिस्सा मैंने कटिंग में डालना है। फिर ये पैरेलली मैं यहाँ पे लूँगा टू सेंटीमीटर, फिर यहाँ पे भी मैं लूँगा टू सेंटीमीटर, फिर ये हाइट भी मैं लूँगा यहाँ पे टू सेंटीमीटर। फिर जो इसकी यहाँ पे लेंथ है वो टू सेंटीमीटर तक डॉटेड में जाएगी, टू सेंटीमीटर यहाँ पे डार्क होगी। फिर यहाँ पे भी टू सेंटीमीटर डार्क होगी, पहले डॉटेड होगी देन डार्क यहाँ पे होगी। फिर यहाँ पे ये होगी वन सेंटीमीटर ओनली डॉटेड और बाकी का पोर्शन वन टू थ्री ये होगा हमारा डार्क। इसके पैरेलली यहाँ पे ये लाइन यहाँ पे डार्क जाएगी और इसके पैरेलली ये यहाँ पे आएगी डार्क। इसके बाद गाइस ये वाले जो है हमारा एल बाई टू, ये एकदम सीध में यहाँ पे जाएगा ऐसे। फिर जो यहाँ पे ये तो यहाँ पे टू सेंटीमीटर है, यहाँ पे वन सेंटीमीटर है, तो ये थोड़ा तिरछे में जाता है। तो जो हमारा होता है bevelled bat वो हमारा होता है तिरछे में, करीब ये आता है हमारा ऐसे। इसमें हम ये वाली एजेस भी बनाएंगे इसकी, ताकि हमें पता चले। ये वाली एजेस होगी हमारी वन सेंटीमीटर की इस तरीके से। तो इस पर ये आएगा यहाँ से डाउन ऐसे और ये इस पे जाएगा इस तरीके से। तो इस तरीके से गाइस ये जो हमारी है ये तिरछे में कटती है, जिसमें हमारी जो डायमेंशन है दो अलग अलग साइड से अलग अलग होगी। यानी इस तरफ का Stretcher जो फेस है वो हमारा जो कटता है वो एल बाई टू पे, एल बाई टू पे कटता है। ये जो हमारी ब्रेथ है ये हमारी आगे से पूरी कटेगी और ये जो हमारी हाइट है ये भी हमारी एच ही रहेगी। बट ये जो Stretcher face है जो कटा है, एक Stretcher face तो ये है, ये तो एल बाई टू का होगा, और जो ऊपर की साइड का Stretcher face है ये हमारा हो जाता है एल बाई, ये हो जाएगा हमारा थ्री एल बाई फोर और ये हो जाएगा हमारा एल बाई फोर। ठीक है गाइज, यानी कि ये पूरा का पूरा होता है टू सेंटीमीटर, जिसको हम बना रहे हैं फोर सेंटीमीटर। फोर सेंटीमीटर में यहाँ पे थ्री सेंटीमीटर होगा और यहाँ पे होगा वन सेंटीमीटर डॉटेड में आएगा। बस जो Stretcher face है वो यहाँ नीचे की तरफ हमारा टू सेंटीमीटर होगा और यहाँ पे टू सेंटीमीटर कट जाएगा। तो ये BRICK कुछ हमारी तिरछे की तरह कटती है, जैसे आपको दिख रहा है थोड़ा तिरछे में कटी हुई है, वो इसलिए ही क्योंकि जो इसका ये वाला Stretcher का फेस है एक साइड वाला, उसमें हम इसको काटते हैं आधा, बट यहाँ पे काटते हैं three L by four. L इसकी पूरी लेंथ है तो three L by four. Example के लिए जैसे मैं फोर सेंटीमीटर बना रहा हूँ तो यहाँ पे मैं टू सेंटीमीटर बनाऊँगा और यहाँ पे थ्री सेंटीमीटर, बाकी वन सेंटीमीटर इसका कट हो जाएगा। तो गाइज इसको हम देखते हैं फील्ड पे, बट पहले हम यहाँ पे लिख देते हैं ये हमारा bevelled bat. तो गाइज इसको हम देखते हैं फील्ड में कि bevelled bat हमें दिखती कैसी है BRICK. इस तरीके से गाइज हमें bevelled bat दिखता है, जिसमें एल बाई टू वाला पोर्शन यहाँ से यहाँ तक रहता है और यहाँ रहता है थ्री एल बाई फोर वाला पोर्शन, यानी यहाँ की इस तरफ का जो फेस है हमारा Stretcher वाला वो रहता है थ्री सेंटीमीटर का और यहाँ रह जाता है टू सेंटीमीटर। तो गाइज इस तरीके से जो कटी हुई ईंट होती है उसको हम कहते हैं bevelled bat. अगर हम इसको साइड से देखें तो आपको Stretcher यहाँ पे दिख रहा होगा, एल बाई टू वाला पोर्शन हमारा यहाँ पे यहाँ से यहाँ तक बचा हुआ है और एल बाई टू हमारे यहाँ पे कटिंग हो गया है और प्लान से कुछ इस तरीके से दिखेगा। और अगर हम इसकी दूसरी साइड की तरफ जाएँ इस तरीके से, तो गाइज इसमें ये वाला पोर्शन आपका थ्री रहेगा और आपका वन सेंटीमीटर वाला पोर्शन कट चुका होगा। तो गाइज अगर हम इसको दूसरी साइड से देखें तो इसका थ्री सेंटीमीटर वाला पोर्शन यहाँ पे रहेगा और वन सेंटीमीटर का कट जाएगा। तो इस तरीके से गाइज जिसका प्लान हमें इस तरीके से दिखता है उसे हम कहते हैं bevelled bat, जिसमें एक साइड आपकी मैंने बताई थ्री सेंटीमीटर है, दूसरी वन, और यहाँ पे हो जाएगा एल बाई टू जो आपको दिखेगा टू सेंटीमीटर। और अगर आप दूसरी साइड से देखें तो ये आपको यहाँ पे दिखेगा थ्री सेंटीमीटर वाला पोर्शन। इस तरीके से गाइस bevelled bat देखने के बाद अब हम बनाते हैं अपना bevelled closer. अब बनाएंगे हम bevelled closer. ये बनता कैसे है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हम लेंगे टू सेंटीमीटर की स्ट्रेट लाइन, देन जो इसकी ब्रेथ है वो हाफ कटती है और हाफ रह जाती है। देन ये होगा हमारा टू सेंटीमीटर इसकी स्टिक सीध में, फिर वन डॉटेड में आएगा, फिर स्ट्रेट, फिर ये वाला पूरी साइड हमारी फोर सेंटीमीटर आएगी डॉटेड में, ये वाली पूरी साइड हमारी आएगी डॉटेड में, ये वाली साइड साइड हमारी आएगी डार्क, वन टू थ्री फोर। ठीक है गाइस, इसके बाद इसको आप करोगे डार्क और इसे आप करोगे डॉटेड। इसमें पैटर्न एक्चुअल में ऐसा बनता है कि आगे से जो आपके पास होता है बी, वो तो हो जाता है आपका बी बाई टू, यानी आपकी Header जो होता है वो दो टुकड़ों में बढ़ जाता है बी बाई टू में, और जो आपका बैक साइड होती है वो आपके पास पूरी बी रह जाती है। और इस तरीके से ये BRICK इस तरीके से आती है, इस तरीके से इस, और ये वाली साइड भी आपकी होगी डार्क, यानी जो आपके पास BRICK होती है वो स्लोप्ड में कटती है और आपके पास जो एरिया होता है वो इस तरीके से होता है, यानी पीछे से पूरा बी होता है और आगे आगे आते हुए बी बाई टू ही हमारा हो जाता है। ये हमारी, और इसकी जो लेंथ होती है वो हमारी पूरी रहती है, जिसको हम कहते हैं Stretcher, ये होगी हमारी एल, और जो हाइट होती है वो होती है हमारी एच। ये हमारा Header जो कट चुका है B by two, B by two में। ये हमारा इस तरीके से मैंने आपको बताया, ये आपका bevelled bat है, जिसमें जो आगे Header का पोर्शन है वो दो हिस्सों में बढ़ जाता है, B by two, B by two में, और बैक साइड इसका पूरा बी रहता है। तो अब मैं आपको ग्राउंड में बताता हूँ कि bevelled bat एक्चुअल में दिखता कैसा है गाइस। जो bevelled closer होगा गाइस वो दिखने में कुछ इस तरीके से होगा, जिसके प्लान में हमें यहाँ पे जो Header होगा वो पूरा का पूरा कटा मिलेगा, इसकी पूरी Stretcher face यहाँ पे रहेगा और header face का पूरा यहाँ पे रहेगा। बस ये जो हमें दिखने में होगा ये हमें कुछ इस तरीके से दिखेगा दिखने में। और इसके जब हम साइड देखेंगे तो एक साइड तो इसका Stretcher का फेस पूरा होगा, बट गाइस दूसरी तरफ का इसका Stretcher का फेस पूरा कटा हुआ होगा। और ये BRICK कुछ आपको इसी तरीके से दिखेगी जिस तरीके से आपको यहाँ पे दिख रही है। Bevelled bat बनाने के बाद अब हम बनाते हैं squint brick. Squint brick के स्टार्टिंग में सबसे पहले हम इसको डॉटेड से शो करेंगे टू सेंटीमीटर, then two centimetre को हम यहाँ पर डॉटेड से शो करेंगे। इसके बाद गाइस टू का आधा हम वन लेंगे यहाँ पे, और यहाँ पे अपनी BRICK को एकदम स्ट्रेटली यूँ स्टार्टिंग में बनाएंगे हम ऐसा। फिर इसके बाद फोर सेंटीमीटर में से केवल वन सेंटीमीटर वाला पोर्शन हम डॉटेड बनाएंगे और थ्री सेंटीमीटर वाला पोर्शन हम बनाएंगे डार्क। ऐसा ही इसमें करेंगे, वन सेंटीमीटर वाला पोर्शन बनाएंगे डॉटेड, उसके बाद थ्री सेंटीमीटर वाला पोर्शन बनाएंगे डार्क। ऐसा ही इसमें करेंगे, वन सेंटीमीटर वाला बनाएंगे डॉटेड और बाकी वन टू थ्री ये होगा हमारा डार्क। अब इसको हम ऐसे मिला देंगे और ऐसे मिलाएंगे। ठीक है गाइस, बेसिकली इसमें होता यह है कि हमारी जो BRICK है वो शार्पली आती है आगे की तरफ, ऐसे ऐसे।
यानी इसकी एजेस हम काट देंगे, केवल इसका शार्प वाला पोर्शन ही हमारे पास रह जाएगा। इस तरीके से आती है गाइस हमारे पास, यानी हमारे पास केवल ये पोर्शन आपका BRICK का रह जाएगा। जहाँ पे भी गाइस आप आधा काटोगे, आधे से ज़्यादा, जैसे मैंने यहाँ पे आधे से ज़्यादा काटा, फोर सेंटीमीटर ये था, मैंने वन सेंटीमीटर काट दिया, केवल थ्री सेंटीमीटर बचा, तो उसको आप दिखाओगे थ्री एल बाई फोर, और जो बाकी बचा वन सेंटीमीटर उसको आप दिखाओगे एल बाई फोर। इसलिए क्योंकि अगर आपकी पूरी लेंथ है एल, आप एल को आधा काट रहे हो तो एल बाई टू और एल बाई टू हो जाता है। बट गाइस अगर आप उसको चार हिस्सों में काटोगे, ठीक है, तो ये हो जाता है थ्री एल बाई फोर और ये हो जाता है आपका एल बाई फोर। ये पूरा का पूरा मिलके बना देगा फोर एल बाई फोर, जो कि होता है आपका टोटल एल। अब ये वाला जो वाला आपका पोर्शन है, इसमें आपका पूरा का पूरा बी यहाँ से हटेगा, केवल बीच की शार्प लाइन रह जाएगी और ये आपका है हाइट। इसका नाम हमारा squint brick, S Q U I N T, squint brick. तो गाइस मैं फील्ड में चल के बताता हूँ आपको squint, squint brick आपको दिखती कैसी है। बट एक बार मैं आपको फिर से रिवाइज़ करा दूँ कि ये वाली साइड जो Stretcher है वो मैं ले रहा हूँ फोर सेंटीमीटर, ये मैं ले रहा हूँ टू सेंटीमीटर। जब केवल वन सेंटीमीटर कटता है और थ्री सेंटीमीटर हम ड्रॉ करते हैं तो थ्री सेंटीमीटर वाली साइड को आप लिखते हो थ्री एल बाई फोर और वन सेंटीमीटर की साइड को आप लिखते हो एल बाई फोर। ऐसा इसलिए गाइस क्योंकि आप इस साइड को बांट रहे हो चार हिस्सों में, जिसमें आप तीन हिस्सा इसको दे रहे हो और एक हिस्सा दे रहे हो इसको। इसीलिए मैंने आपको बताया कि जब आप इसको पूरा नीचे फोर है, फोर का मतलब इसको चार हिस्सों में बांट रहे हो तो थ्री एल बाई फोर वाला हिस्सा इसके पास जा रहा है, यानी तीन पार्ट इसके पास जा रहे हैं, केवल एक पार्ट इसके पास रह रहा है, इसलिए हो जाएगा एल बाई फोर, फिर हो जाएगा फोर एल बाई फोर, जो कि मिलके बना देंगे आपका एल। तो इसलिए गाइस जब तीन हिस्सा किसी के पास जाता है तो हम उसको लिखते हैं थ्री एल बाई फोर, इसको लिखेंगे एल बाई फोर। इस तरीके से गाइस आपको squint brick कुछ दिखने में इस तरीके से दिखेगी। इसका जो ये वाला फेस होगा ये होगा आपका थ्री एल बाई फोर, इस साइड से भी होगा थ्री एल बाई फोर और इसका Header face होगा बी का। बट जो इसका आगे का पोर्शन है वो कुछ इस तरीके शेप में कटेगा, जो कि आपका वी शेप बनाएगा और यहाँ पे ये पैना होगा। इसकी इस तरफ से भी बी बाई टू कटेगा, इस तरफ से बी बाई टू कटेगा, बस बीच में एक धार सी बनेगी इसकी यहाँ पे। इस तरीके से मैंने आपको बताया इसका पैटर्न इस तरीके से होगा। थ्री एल बाई फोर ये होगा, थ्री एल बाई फोर ये होगा, ब्रेथ इसकी पूरी होगी, बट जो आगे इसकी ब्रेथ है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। बी बाई टू इसका यहाँ कट जाएगा, बी बाई टू इसका यहाँ कट जाएगा और इस वी शेप में ये BRICK आएगी। तो गाइज इस तरीके से squint brick हमें दिखती है। ये BRICK कहाँ यूज़ होंगी आगे बॉन्ड के चैप्टर में उसको देखेंगे। squint brick बनाने के बाद अब हम बनाते हैं one by four multiply three by four bat. ये बहुत इंपॉर्टेंट बैट है हमारा और ये हम बॉन्ड में बहुत बार यूज़ करेंगे। इसके अलावा Half bat भी है जो हम बहुत ज़्यादा यूज़ करेंगे। तो बनाना स्टार्ट करते हैं वन बाई फोर बैट को। इसमें सबसे पहले हमने खींचा टू सेंटीमीटर की लाइन, इसके बाद हमने यहाँ पे ड्रॉ की वन सेंटीमीटर की, टू सेंटीमीटर की लाइन, ये भी हमारे टू सेंटीमीटर की आएगी। देन इसके बाद ये आएगा टू सेंटीमीटर का। इसके बाद गाइज इसको हम फोर ना बना के इसको हम बनाएंगे थ्री सेंटीमीटर और वन सेंटीमीटर की हम यहाँ पे कटिंग करेंगे। ऐसे हम यहाँ पे भी करेंगे, यहाँ पे हम बनाएंगे थ्री सेंटीमीटर और यहाँ पे वन सेंटीमीटर की हम कटिंग करेंगे। ऐसे ही हम यहाँ पे बनाएंगे थ्री सेंटीमीटर और वन सेंटीमीटर की हम कटिंग करेंगे। ऐसे ही इस तरफ भी हम करेंगे वन सेंटीमीटर की कटिंग गाइस। इसको हम डॉटेड से मिलाएंगे यहाँ पे, इसको भी हम यहाँ पे डॉटेड से मिलाएंगे, इसको भी हम यहाँ पे डॉटेड से मिलाएंगे और इसे भी हम यहाँ पे डॉटेड से मिलाएंगे और इसे क्लोज कर देंगे। तो guys one by four multiply by three by four bat इसको हम कहते हैं और इसकी हमें बहुत ज़रूरत पड़ने वाली है आगे बॉन्ड में। इसमें थ्री एल बाई फोर वाला पोर्शन हम रखते हैं और एल बाई फोर वाला पोर्शन हम कट करते हैं और three L by four portion हम रखते हैं अपने पास। यानी गाइज इसका जो Stretcher face होता है उसमें थ्री एल बाई फोर वाला पोर्शन हम रखते हैं और एल बाई फोर वाला पोर्शन हम कट कर देते हैं। थ्री एल बाई फोर वाला पोर्शन वो होता है जैसे पूरी के पूरे Stretcher face हमें पता है टू हंड्रेड एम एम का होता है, इसमें फिफ्टी एम एम हम कट कर लेते हैं और अपने पास जो रखते हैं वो केवल रखते हैं वन फिफ्टी एम एम। हमें पता है Stretcher face हमारा टोटल कितने का होता है, टू हंड्रेड एम एम का, जिसमें हम फिफ्टी एम एम का कट ले लेते हैं और वन फिफ्टी एम एम को हम यहाँ पे रखते हैं बचा हुआ अपने पास। ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ये विद मोटार के नाम बता रहा हूँ मैं आपको। तो इस तरीके से one by four multiply three by four bat हमारा बहुत यूज़ होता है। अब चलते हैं फील्ड की तरफ, जहाँ हम देखेंगे one by four multiply by three by four bat.
इस तरीके से गाइज हमारा one by four multiply by three by four bat दिखेगा, जिसमें ये वाला पोर्शन इसका थ्री सेंटीमीटर होगा और वन सेंटीमीटर का पोर्शन हम काट देंगे। आपको इसका प्लान कुछ इस तरीके से दिखेगा, जिसमें जो Stretcher face है वो आपको दिखेगा थ्री सेंटीमीटर लेंथ का, देन एक सेंटीमीटर इसमें हम काट देंगे। तो कुछ इस तरीके से हमें one by four multiply by three by four bat दिखेगा, जिसमें Stretcher face आप देख सकते हैं कैसे कटा हुआ है, केवल थ्री सेंटीमीटर आपके पास बचेगा और इस तरीके से आपको दिखेगा। दूसरी साइड से भी ये ऐसा ही कटा हुआ होगा।
इस तरीके से गाइज आज के लेक्चर में हमने stretcher, header, bevel bat, half bat, bevelled closer, king closer, king closer, queen closer, squint brick के बारे में पढ़ा, जो कि आगे चल के हमारे बॉन्ड चैप्टर में काम आएगा, जहाँ पे हम फ्लेमिश बॉन्ड, इंग्लिश बॉन्ड में इनका यूज़ करना सीखेंगे। तो गाइज आज के लिए इतना ही। ये लेक्चर आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Okay guys, thank you.